हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी। तो आज हम बनाएँगे वाइट dhokla. ये dhokla बनता है सूजी से। तो ये बहुत ही सिंपल, इजी और इंस्टेंट बनने वाली रेसिपी है। आपको इसमें ज़्यादा कोई प्रिपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम इसकी रेसिपी फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है एक कप सूजी। इसके अंदर मैं ऐड करूँगी हाफ कप दही। रेशो आपको यही रखना है कि अगर आप एक कप सूजी ले रहे हैं तो उसके अंदर हाफ कप आपको दही डालना है। फिर इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ हाफ कप पानी। एक बार के लिए मैं हाफ कप ही डाल रही हूँ, इससे ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ। इसको अभी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी। अब देखिए 10 मिनट हो चुके हैं। ये थोड़ी सी थिक हो गई है क्योंकि जो सूजी होती है वो पानी सारा एब्जॉर्ब कर लेती है। अब इसमें हमें थोड़ा सा पानी ऐड और करना पड़ेगा। पानी टोटल इसमें मैंने एक कप से थोड़ा सा कम पानी डाला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन फोर टी स्पून नमक। मैंने दो हरी मिर्च और हाफ इंच अदरक के टुकड़े को अच्छे से कूट लिया है आपस में और फिर इसमें ऐड कर दिया है। ये ऐड करने से क्या होता है कि इस ढोकले का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। फिर इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा हरा धनिया। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप नहीं चाहो तो मत डालो, लेकिन इससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। बैटर की कंसिस्टेंसी जो होती है वो हमारा जो इडली का बैटर होता है ना वैसी ही रखनी है। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ कि कैसी कंसिस्टेंसी हमें रखनी है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ टू टीस्पून ऑयल। नॉर्मल हम जो खाने में यूज़ करते हैं वही ऑयल डालना है, सरसों का ऑयल इसमें बिल्कुल भी मत ऐड कीजिएगा। अब इसमें मैं ऐड करूँगी लास्ट में बेकिंग सोडा। अगर आप बेकिंग सोडा नहीं डालना चाहें तो इसकी जगह आप इनो का जो पाउडर आता है ना, जो पैकेट में मिलता है वो भी आप ऐड कर सकते हैं। अब बेकिंग सोडे को थोड़ा सा एक्टिवेट करने के लिए इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ मैं थोड़ा सा पानी। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर हमारा रेडी हो चुका है। अब मैं ले रही हूँ एक ट्रे। ये जो नॉर्मल dhokla बनाते हैं वो वाली ट्रे है, तो इसके अंदर मैं इसको अच्छे से एक बार ऑयल से ग्रीस कर लूँगी। अब मैं इसमें बैटर को डाल देती हूँ। अब हम इस प्लेट को थोड़ा सा ऐसे नीचे टैप कर लेते हैं, उससे क्या होगा, एक्स्ट्रा जो भी बबल रह गए होंगे वो हट जाएँगे। मैंने स्टीमर को गैस पे रख दिया है, पानी इसमें ऐड कर दिया है और ये छेद वाली जो प्लेट आती है ना वो भी रख दी है। अब इसमें हम हमारी ये जो ढोकले वाली प्लेट है ना ये रख देते हैं। अब इसके ऊपर मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ थोड़ी सी लाल मिर्ची। इससे क्या होगा, टेस्ट तो थोड़ा बहुत आएगा लेकिन ये दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है, इस वजह से मैं ये डाल रही हूँ। इसके बाद हम स्टीमर का ढक्कन लगा देंगे और पंद्रह मिनट के लिए इसको स्टीम होने के लिए छोड़ देंगे। अब देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, ये dhokla अच्छे से स्टीम हो चुका है, लेकिन फिर भी हम एक, एक बार इसको चेक कर लेते हैं। तो चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, एक नाइफ़ की हेल्प लेंगे और उसको ऐसे डाल के देखेंगे। अगर हमारा नाइफ़ बिल्कुल क्लियर निकलता है, इसका मतलब हमारा dhokla बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इस ढोकले की प्लेट को बाहर निकाल देते हैं। अब देखिए ढोकले की प्लेट को तो मैंने बाहर निकाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें कट्स लगा देंगे। तो आप जो भी शेप में इस ढोकले को कट करना चाहें वो शेप आप इसको दे सकते हैं। मैं इसको नॉर्मल जो स्क्वायर शेप होता है उसी में कट कर रही हूँ। अब हम डालेंगे इसके ऊपर तड़का।
तो उसके लिए मैंने ये छोटा सा तड़के का पैन ले लिया है। इसके अंदर ऐड किया है वन टेबल स्पून ऑयल। इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी राई, थोड़ी सी वाइट तिल, एक हरी मिर्च, थोड़े से कड़ी पत्ते, थोड़ा सा हींग पाउडर। अब ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा पानी। आप चाहो तो इसमें शुगर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे बिल्कुल भी इसमें मीठा नहीं चाहिए, इस वजह से मैंने शुगर को अवॉइड किया है। अब इस तड़के को हम ढोकले के ऊपर अच्छे से डाल देते हैं। लास्ट में मैं गार्निशिंग के लिए डाल रही हूँ थोड़े से हरे धनिया के पत्ते। अब आप देखिए, आपको मैं एक निकाल के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट और स्पंजी हमारा ढोकला बन के रेडी हुआ है। तो देखा आपने कितना जल्दी से हमारा ये ढोकला बन के रेडी हो जाता है। बहुत ज़्यादा कोई प्रिपरेशन की ऐसी भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिर्फ 10 मिनट के लिए इसे रखना होता है और 15 मिनट के लिए हमें इसे स्टीम करना होता है। बहुत ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स की भी हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो बस ये थी आज की हमारी रेसिपी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like and subscribe my channel. Thanks for watching.